नमस्कार दोस्तों, ITI jobs made easy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको मेट्रो रेलवे कोलकाता के Apprenticeship की जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में बताया था। उसी में कमेंट में एक मेरे सब्सक्राइबर हैं साबुज विश्वास जी, उन्होंने बताया कि मुझे एक फॉर्म फिलअप करने का भी वीडियो बनाना चाहिए। तो उनकी डिमांड पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक का बटन भी दबा दीजिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। दोस्तों यह है जो एप्लीकेशन फॉर्म है, यह केवल ऑफलाइन मोड पे ही भरा जाएगा। तो इनकी वेबसाइट में जो लिंक दी हुई है, जो इसका फॉर्मेट दिया हुआ है, इसका प्रिंट आउट आपको निकालना है, फिर उसको अपनी ही ही हैंड राइटिंग में उसको भरना है, आपको खुद भरना है और उसको पोस्ट करना है। इसमें दोस्तों क्लियरली लिखा हुआ है to be filled by applicant in own hand writing in English. English में ही भरना है आपको, हिंदी का यूज़ नहीं करना है। तो दोस्तों इसमें जो सीरियल नंबर लिखा हुआ है इसको आपको नहीं भरना है, रोल नंबर भी वही लोग देंगे। इसमें नीचे लिखा हुआ है फॉर ऑफिशियल यूज़ ओनली। इसके बाद tick appropriate box for community, आप जिस कम्युनिटी के हैं उस पर आप टिक कर दीजिए। आपका जो ट्रेड है, जो आपका ट्रेड है उस ट्रेड में आप अपना भर दीजिए। वेल्डर है, मशीनिस्ट है, इलेक्ट्रीशियन वगैरह जो भी है, आप उस ट्रेड को यहाँ पर भर दीजिए। और इस जो आपने फॉर्म फिलअप किया हुआ है इसको आप भेजना है जिस एड्रेस पे, वो एड्रेस भी दिया हुआ है। इसमें आपको एक पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो लगानी है जिसमें कि आपने कैप ना पहनी हो, ना ही कोई कलर्ड ग्लासेस लगाए हुए हों। और उस फ़ोटो में दोस्तों आपको साइन करना है और उसको गेस्टेड ऑफिसर से अटैच कराना है। दोस्तों यहाँ मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आप जबलपुर से बिलोंग करते हैं, जबलपुर में हैं, तो आपका ये अटेस्टेशन वाला काम मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं खुद एक गेस्टेड ऑफिसर हूँ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में। तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपकी इसमें हेल्प कर दूँगा। <clears throat> दोस्तों आगे बढ़ते हैं, total number of documents enclosed. तो total number of document enclose, ये जब आप पूरा इसको भर लेंगे उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आपके डॉक्यूमेंट कितने हैं। ये इसलिए ये लोग भरवा रहे हैं टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट, जिससे कि ये बाद में इसको टैली कर सकें कि आपने कोई डॉक्यूमेंट छोड़ तो नहीं दिया है, उसके नंबर से यहाँ पे से वो लोग टैली कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसमें है name of the candidate in block letters in English.
One box should be left blank between each part of the name. अब जैसे मेरा नाम कुणाल शुक्ला है तो मेरा फर्स्ट नेम कुणाल है और लास्ट नेम शुक्ला है, तो मुझे कुणाल और शुक्ला के बीच में एक ब्लॉक को छोड़ देना है। और, और अगर आपके नाम में एक मिडिल नेम है तो आपको फर्स्ट नेम, उसके बाद फिर एक ब्लॉक छोड़ना है, फिर मिडिल नेम लिखना है, फिर एक ब्लॉक छोड़ना है, फिर आपका लास्ट नेम लिखना है। समझ में आ गया होगा। सेकंड पॉइंट है father's name in block letters in English, one box should be left blank between each part of the name. Understood है, मैंने जैसे पहले बताया। इसके बाद थर्ड नंबर है डेट ऑफ बर्थ। दोस्तों डेट, डेट ऑफ बर्थ आपको लिखनी है D D M M Y Y Y Y के फॉर्म में। पहले आपको अपनी डेट लिखनी है, उसके बाद मंथ लिखना है, उसके बाद आपको ईयर लिखना है। Age as on first first दो हज़ार तेईस, तो यहाँ पर आपको अपनी एज लिखनी है, जितने भी साल के आप हैं। आपको पता है इसका एज का जो क्राइटेरिया है वो कितना है। अगर आप अपनी एज कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हैं तो इंटरनेट में बहुत सारे दिए हुए हैं कैलकुलेटर, उनका यूज़ करके यहाँ पर एग्जैक्ट डेट डालिए। दोस्तों इसके पहले आपको थर्ड ए में अपना मोबाइल नंबर लिखना है और थर्ड बी में आपको अपनी ईमेल आईडी लिखना है। <clears throat> दोस्तों फिफ्थ नंबर कॉलम है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन। आपका जो एड्रेस है जहाँ पर आप अभी रह रहे हैं या जहाँ पर आप चाहते हैं कि आपका एडमिट कार्ड भेजा जाए, उस एड्रेस को आपको लिखना है with pin code, pin code के साथ में। दोस्तों पिन कोड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप जब भी किसी सरकारी जॉब का फॉर्म भरें पिन कोड अवश्य लिखें। Permanent address with pin code, ये जो आपका मूल निवास है, आप जहाँ के परमानेंटली रहते हैं वहाँ का एड्रेस लिखिए पिन कोड के साथ। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, अभी आपका जो पत्राचार का पता आपने लिखा है जहाँ से आप एग्ज़ाम देने जाएंगे वहाँ के नियरेस्ट रेलवे स्टेशन का नाम लिखना है, परमानेंट एड्रेस का नाम नहीं। आप जहाँ पर इस समय उपस्थित हैं, आप जहाँ इस समय रह रहे हैं और जहाँ से आप एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे या जब वो आपको कॉल करेंगे तो वहाँ पर जाके रिपोर्ट करेंगे तो वहाँ का आपको अपना नियरेस्ट स्टेशन का नाम लिखना है। सेक्स मेल फीमेल लिख देना है, नेशनैलिटी इंडियन लिख देना है, रिलीजन जो भी आपका रिलीजन है, हिंदू मुस्लिम जो भी है उसको आपको यहाँ लिख देना है। नाइन्थ ए है physically handicapped in the category mark tick. आपको अग-, अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड की कैटेगरी में आते हैं तो आपको टिक मार्क करना है और परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी जो भी आपका सर्टिफिकेट बना होगा अगर आप हैंडीकैप्ड में आते हैं तो परसेंटेज लिखना है इसमें। स्टेटस ऑफ डोमिसाइल, आपका मूल निवास कहाँ का है, पश्चिम बंगाल का है, एमपी का है, यूपी का है, जहाँ का भी है उसको डाल दीजिए।
Eleven A educational qualification please write clearly. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉलम है, इसको बहुत ध्यान से भरिए। एग्ज़ाम पास्ट विथ ईयर, आपने अपना मैट्रिकुलेशन का एग्ज़ाम कब पास किया है उसका आपको साल लिखना है, किस बोर्ड से किया है वो लिखना है। फुल मार्क्स, दोस्तों ये फुल मार्क्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसी के बेस पर ही आपका जो, जो भी सिलेक्शन होगा वो आपका होगा। इसमें total marks obtain, full marks आपका जो मैक्सिमम मार्क्स था टेंथ के एग्ज़ाम में वो आपको लिखना है, और फिर उसमें आपने कितना कितने मार्क्स आपको मिले वो आपको यहाँ लिखना है। फिर परसेंटेज लिखना है एग्रीगेट के फॉर्म में, और इसमें अगर आपने ऑप्शनल या एडिशनल सब्जेक्ट्स कुछ लिए थे उनको छोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों टेक्निकल क्वालिफिकेशन ITI, आपने जिस फील्ड से किया हुआ है वो आपको लिखनी है। आपको अपना ट्रेड लिखना है यहाँ पर, name of the institute, board, full marks, total marks obtain, year of passing, ये तीन चीज़ें आपको लिखना है। दोस्तों ये आप याद रखिएगा, आपका जो सेग्रेशन होगा, जो आपकी मेरिट बनेगी वो आपकी बनेगी मैट्रिकुलेशन के मार्क्स से। तो ये आपको बिल्कुल क्लियरली सही सही लिखना है। अगर आपने यहाँ पे कुछ और लिख दिया, बाद में जब आपका वेरिफिकेशन हुआ तो उसमें मार्क्स कुछ और आपके मिले तो यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। इसलिए यहाँ पर आपको अपने परसेंटेज में जो भी आपके मार्क्स हैं पॉइंट के बाद के दो डिजिट तक बिल्कुल सही लिखने हैं, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। <clears throat> आगे चलते हैं, पर्सनल मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन। आपके फेस में जो भी मार्क्स हो या बॉडी में कोई भी पर्सनल मार्क्स जैसे होते हैं, मोल वगैरह, वो सब आपको पता ही होगा, उसके बारे में आपको लिख देना है जिससे आपको वहाँ पर आइडेंटिफिकेशन कर सकें। पर्टिकुलर ऑफ पोस्टल ऑर्डर, दोस्तों मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जो पोस्टल ऑर्डर है हंड्रेड रुपीज़ का वो इसमें लगना है। तो वो वो पोस्टल ऑर्डर आपने कहाँ से ख़रीदा था, उसका पोस्ट ऑफिस का नाम, नंबर ऑफ आईपीओ, आईपीओ में एक नंबर होता है उसको लिखना है, डेट लिखना है, अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ लिखना है। इसके बाद डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन के नीचे लेफ्ट थंब इंप्रेशन लगाना है कैंडिडेट को, अपना बाएं हाथ के अंगूठे का निशान लगाना है। प्लेस, इस समय आप जहाँ पे रह रहे हैं उस प्लेस का नाम लिखना है, डेट डाल देना है, फुल सिग्नेचर करना है दोस्तों अपन को। इसमें अपन को हाफ सिग्नेचर या जो शॉर्ट सिग्नेचर नहीं करना है, फुल सिग्नेचर करना है। उसके बाद दोस्तों ये जो कॉलम है फॉर ऑफिशियल यूज़ ओनली, इसको छोड़ दीजिए आप। फिर अपना जो नेक्स्ट पेज है उसमें दिया हुआ है, इसी पेज को ये एडमिट कार्ड बना करके आपके पास भेज देंगे। तो affix a recent passport size photo without cap, वही टोपी और बिना जो ग्लास वाली चश्मे वाली फ़ोटो होती है।
उसको आपको लगा करके करना है, आपको यहाँ लगाना है और उसमें कैंडिडेट के भी साइन होना चाहिए और गस्टेड ऑफिसर से अटेस्ट होना चाहिए। तो मैंने बताया कि अगर आप जबलपुर से बिलोंग करते हैं तो मैं इसमें आपकी हेल्प कर सकता हूँ। फिर नेम ऑफ द कैंडिडेट, अब दोस्तों यहाँ पे भी आपको नेम वैसे ही लिखना है, एक ब्लॉक छोड़ना है आपके फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बीच में। फादर नेम भी वैसे लिखना है। पोस्टल एड्रेस बहुत अच्छे से लिखिएगा क्योंकि इसी एड्रेस पे आपको भेजा जाएगा आपका एडमिट कार्ड। तो यहाँ पर आपको पूरा पूरा लिखना है और एक एक ब्लॉक छोड़ते जाइए अगर आपका जो वर्ड होता है उसके बीच में। तो इसका जो जो एड्रेस लिखेंगे उसमें भी आपको एक एक वर्ड के बाद, मतलब एक शब्द के बाद आपको एक ब्लॉक छोड़ देना है, तो वो सही दिखता है। अब दोस्तों इसमें फिर जो जो नीचे की, की जानकारी है to be filled by the office है, इसको आपको छोड़ देना है। फिर नीचे आ जाते हैं अपन। अब इसमें है self declaration of minority candidate for waiver of fees. अगर आप माइनॉरिटी कैंडिडेट के हैं तो आपको ये एनेक्सर भरना है, अगर आप नहीं हैं तो आपको नहीं करना है। इसी तरीके से इनकम सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट के लिए भी ये एक फॉर्मेट दिया हुआ है। इसमें आप अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है और आप बीपीएल में आते हैं तो आपको ये तो आपको ये वाला फॉर्मेट भी भर करके भेज देना है। अगर आपकी पचास हज़ार से कम एनुअल इनकम है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो दोस्तों ये जो अनेक्सर ए और जो अनेक्सर बी है ये आपको नहीं मतलब ये कंपलसरी नहीं है, जो इसमें आते हैं वही भर पाएंगे, तो ये स्पेसिफिक हैं। दोस्तों इसमें आपको अपने आईटीआई की डिग्री सर्टिफिकेट जो आपको जो आपको एनसीवीटी वगैरह जो भी मिला है उसको लगाना है। टेंथ की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी आपको ज़रूर लगाना है क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, उसी बेस में सिलेक्शन होगा। और टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट आपके जितने भी हो रहे हैं इस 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 फॉर्म के अलावा उसकी संख्या आपको यहाँ पर लिख देनी है, जहाँ पे लिखा था total number of document enclosed. Enclose मतलब टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट इस फॉर्म के अलावा जितना आपने लगाए हुए हैं फोटोकॉपी वगैरह उनकी संख्या यहाँ पर लिख देनी है, उसमें भी आपको नंबरिंग कर देना है। तो दोस्तों ये थी आपकी जानकारी। आप इस इस फॉर्म को फिल कीजिए। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। नमस्कार दोस्तों।